मेरा ये जो है Simba Apache RTR 164 भी है इसका टायर का हालत भाई पूरा खराब हो गया पूरा घिश चुका है मतलब जब से मैंने बाइक लिया हूँ 45,000 किलोमेटर में लगबग चला चुका हूँ इसको 4 साल हो गया है टायर में अभी तक चेंज नहीं करवाया हूँ पीछे का भी पूरा भूरा है रैक पर चलने हाला जो बाइक है न उसके जैसा हलत हो गया तो सोच रहा हूं इसको चैंज़ करवाने का और 130 सेक्षन का जो चैर है सोच रहा हूँ इसका 1160 सेक्षन का लगução लेता हूं तो लुक काफी बल्कियों और वाइड दिखेगा भाई तो चलो सीधा आपको रास्ते बताते हैं क्या सीन है क्या नहीं है क्या लूगा तो चलो पहले यहां से निकलते हैं गाइस अभी मैं चल रहा हूं मेरा एक दोस्त है अप अलसर टुट्वेंटी है तो उसका कराना है गाइस तो उसी भाने गाइस मैं अपना भी टायर का जो है चिक कर लूगा देखते हैं क्या श्रीन होता है क्या लूगा देखता हूं अच्छा कर पसंद आएगा तो ले लूगा वाकि अभी तो फ्रीलाल टूट्वेंटी का चेंज करना है कि एक साइज बड़ा लगवाँगा जो अभी मेरा टायर का साइज है 130 है तो 140 लगवाँगा नहीं सर कुछ नहीं चाहिए एक दोस्तों को खोज रहे हैं तेक आरा आरा पसंद कर लिया टायर कौन सा है है यह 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 यूद टीए बैक साइट लेगने की चालीश सेक्शन गला अट यह वाला कितना लाई रहा है यह सारा C8 का ही है किमेरे सप्कर क्राइस यह है है जालमोenne कि देखने हंति कि में प्रेंद कुल्स और यहां है आपि केंक यहत्यों ऑक्तिश्वृति है जो जब्योफ है कि अई-वाहे है यह साइस कि लाग लग रहा ही कितना मूठा लग रहे है कि यह टाय लगा दीजिए समय ट्वेंटी में कि इसी से चिपक जाएगा पुरा जोगाम आप दे रहे हैं कि खोड़ने के लिए बहुत महिने करना पड़ा ना पतला हो गया तो है रही पतला लग रहा है कि यह से वाज कर रहा है और टूटर ना जाए फिका जाए वीडियो में तुखा इस टाय लग चुका है अभी वापस से गाड़ी में लगाया जा रहा है कि यूटीब में लगाया है कि इस टाय लगाया पूरा हो गया है एक सुतीस था ना एक सुटीस लगाया पुरिटा किये तुम् कि हल्मेट नहीं लाया है काहे है कि मुचा मुचा लग रहा है कि इधर जाएगा तो इधर से नहीं जाएगा इधर से और ठीक है तो हम इधर से जा रहा है अर्चा रूंसाई राह इंड़ रगाया हुआ है ड्याहीं उहाँ है कि अधिरोड़ प्याकर अबजया है